हेलो गाइस, मेरा नाम है naman और आप देख रहे हैं androwide. और फाइनली काफ़ी ज़्यादा वेट करने के बाद हमारे OnePlus Nord smartphone में एंड्रॉयड इलेवन के साथ oxygen O S eleven का स्टेबल O T A update आ चुका है। और इस वाले अपडेट के आने के बाद मैंने इसकी काफ़ी सारी टेस्टिंग भी कर ली है, तो यहाँ पे आपको सारे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे इस वाली वीडियो में। और कौन कौन से नए फीचर्स मिलते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे इस वाली वीडियो में। और साथ ही आपके साथ एक और टिप शेयर करूंगा जो कि शायद आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आ सकती है इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो में आप बने रहिए और अगर इस वीडियो में मुझे आपकी तरफ से एक लाइक मिलता है तो मुझे मिलती है तगड़ी मोटिवेशन। तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो अभी जो अपडेट रोल आउट हो रहा है वो सभी यूजर्स को एक साथ नहीं मिलेगा, बैचेस में रोल आउट किया जा रहा है। तो मे भी आपको ये अभी ना मिला हो, मुझे भी इनफैक्ट नहीं मिला है। मैंने इसे ऑक्सीजन अपडेटर के थ्रू अपडेट किया है, वहां से मैंने इसकी फुल रोम डाउनलोड करी थी और उसके बाद सिंपली मैनुअली अपडेट कर लिया। हालांकि इसमें कोई खतरा नहीं है, अगर आप चाहें तो अपडेट कर सकते हैं। तो अगर हम बात करते हैं कुछ नए फीचर्स की, तो यहाँ पे आपको डार्क मोड का ऑप्शन मिल जाता है क्विक टॉगल मेन्यू में। हालांकि इसे आपको ड्रैग करके क्विक टॉगल मेन्यू में लाना पड़ता है एडिट करके, बट अब हमें यहाँ पे डार्क मोड मिल जाता है और उसे शेड्यूल करने का ऑप्शन भी मिल जाता है इस वाले स्मार्टफोन में। बट इतना कहना चाहूंगा कि ये पिच ब्लैक डार्क मोड नहीं है, यहाँ पे हल्का ग्रे वाला डार्क मोड दिया गया है। साथ ही यहाँ पे एम्बिएंट डिस्प्ले या फिर कहें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है। बहुत सारे कस्टमाइजेशन हैं, बहुत सारे नहीं लेकिन कुछ क्लॉक ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। साथ में इनसाइट वाली ये क्लॉक मिल जाती है जो कि ये दिखाती है कि भाई आपने स्मार्टफोन को कितना ज़्यादा यूज़ किया, कितनी बार अनलॉक किया। तो ये वाली क्लॉक को भी आप as a always on display use कर सकते हैं। और साथ ही आपको हॉरिजॉन लाइट या फिर कहें एज लाइटिंग वाला फीचर भी मिल जाता है, जो कि अगर आप इनेबल कर देते हैं तो जब नोटिफिकेशन आती हैं तो स्क्रीन लाइट अप होती है साइड साइड से। और कैनवास का एक फीचर मिल जाता है जो कि अगेन ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ही एक पार्ट है, एक फीचर है, जहां पे आप कोई इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी खुद की, और ये उस इमेज को एक स्केच में कन्वर्ट कर देता है और वो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ काम करता है और वहां पे आपको शो करता है। बाकी गैलरी के अंदर भी आपको नए फीचर्स मिल जाते हैं, नया यू आई देखने को मिल जाता है और स्टोरीज भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं इसके गैलरी एप्लीकेशन में। और साथ ही यूजर इंटरफेस के अंदर, यू आई के अंदर काफी सारे चेंजेस छोटे मोटे किए गए हैं, जैसे कि इसके सिस्टम एप्लीकेशन में वन you आई की तरह ऊपर से थोड़ा मार्जिन दिया गया है ताकि वन हैंड सिंगल हैंड से यूज करने में इसे आसानी हो। तो इसके सिस्टम एप्लीकेशन में आपको ये वाला फीचर देखने को मिल जाता है। अब अपडेट आने के बाद मैंने यूज करा स्मार्टफोन और काफी स्मूथ फील हो रहा है, कोई भी जिटर्स, कोई भी लैग्स, कोई स्टेटस मुझे नोटिस नहीं हुए हैं अभी तक। हालांकि कुछ दिन पहले ही मैंने अपने स्मार्टफोन को रीसेट किया था, मतलब फॉर्मेट किया था। और यहाँ पे एक और चेंज मैंने नोटिस किया था, जैसे हम सेटिंग्स के अंदर सब मेन्यूज में जाते हैं तो वहाँ पे पहले साइड साइड में आइकन्स दिखते थे, बट उन्हें अब हटा दिया गया है। हालांकि ये बुरा नहीं लग रहा, मतलब सही लग रहा है। अब अगर गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो यहाँ पे मैंने call of duty mobile game play करा था इसमें और ओवरऑल एक्सपीरियंस अभी तक काफी बढ़िया रहा है, वहां पे मुझे कोई भी शिकायत नहीं हुई। और साथ ही नेटवर्क कनेक्टिविटी में मुझे कोई शिकायत नहीं हुई, यहाँ पे फोर जी प्लस भी अच्छे से काम कर रहा है। अगर कैमरा की बात करते हैं तो यहाँ पे मैंने इसका कैमरा थोड़ा सा टेस्ट भी किया है। और अगर हम बात करते हैं सबसे पहले यूजर इंटरफेस की, कैमरा के खास करके, तो यहाँ पे भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। यू आई में थोड़े बहुत चेंजेस आप नोटिस कर पाएंगे। और साथ ही जब हम वीडियो फॉर्मेट में जाते हैं तो वहाँ पे वीडियो रेजोल्यूशन और फ्रेम रेट सेट करने का ऑप्शन आपको व्यू फाइंडर में ही ऊपर मिल जाता है, जो कि थोड़ा सा आसान रहता है, पहले अंदर जाना पड़ता था सेटिंग्स में। और साथ ही अड़तालीस मेगापिक्सल में इमेज कैप्चर करने के लिए भी आप यहीं ऊपर से ही टॉगल कर सकते हैं। बाकी इमेज क्वालिटी में मुझे कोई खास डिफरेंस नोटिस नहीं हुआ था, यहाँ पे आप कुछ सैंपल्स देख सकते हैं। और हाँ, यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन अभी भी नहीं मिलता रेयर कैमरा में, तो शायद ये वाला फीचर अब इस वाले स्मार्टफोन में तो नहीं आएगा। और साथ ही मैंने ये भी टेस्ट किया था कि क्या इसके स्टॉक कैमरा में एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट आ चुका है क्या, तो जी नहीं, अभी भी एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट नहीं आया है और मुझे लग रहा है ये फीचर भी इस वाले स्मार्टफोन में नहीं मिलेगा। अब क्योंकि ये वाला स्मार्टफोन एंड्रॉइड इलेवन पे चल रहा है तो एंड्रॉइड इलेवन से रिलेटेड भी फीचर्स मिल जाते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको जनवरी का सिक्योरिटी पैच मिल जाता है, हालांकि इसके पहले भी जनवरी का सिक्योरिटी पैच ही था। साथ ही नोटिफिकेशन ग्रुपिंग वाला जो फीचर मिल जाता है वो मुझे काफी सही लगता है। वहां पे जो कॉन्वर्सेशन हैं, यानी कि जो बातचीत होती है, कोई चैट होती है, वो सबसे ऊपर ही दिखाता है, तो वो अच्छा लगता है। बाकी नोटिफिकेशंस आपको नीचे देखने को मिल जाती हैं अलग अलग सेगमेंट में। अब मैंने performance test भी किया था इस वाले स्मार्टफोन का। पहले मैंने वीडियो रेंडर टेस्ट किया था, तो पहले के रिजल्ट्स मेरे पास अवेलेबल हैं, जो प्रीवियस वर्जन था उसके जो रिजल्ट्स थे वो अवेलेबल हैं। तो सेम फाइल लेके मैंने फिर से रेंडर टेस्ट किया तो रिजल्ट्स एकदम सेम रहे, एक सेकेंड भी ऊपर नीचे नहीं रहे, तो इस मामले में तो पास हो जाता है। सी पी यू थ्रॉटलिंग test भी मैंने किया था, तो वहां पे भी मेजर कोई थ्रॉटलिंग इशू नोटिस नहीं हुआ, अच्छा चल रहा है। लेकिन अगर हम बात करते हैं बेंचमार्किंग स्कोर्स की, खास करके एन टू टू और गीक बेंच की, तो वहां पे पता नहीं क्यों ये वाला स्मार्टफोन थोड़ा सा कम अच्छा परफॉर्म कर रहा है प्रीवियस वर्जन से। तो अगर स्कोर्स की बात करते हैं तो वो मुझे थोड़ा सा कम देखने को मिले हैं फिलहाल इसमें, but day to day uses में मुझे अभी भी कोई डिफरेंस नोटिस नहीं हुआ। अब मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा वो वाली टिप जिसके लिए मैंने आपको शुरुआत में बताया हुआ था। तो यहाँ पे इसमें बाय डिफॉल्ट गूगल डायलर मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अगर कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं तो सामने वाली पार्टी को पता चल जाता है कि भाई आप कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो यहाँ पे एंड्रॉइड इलेवन आने के बाद OnePlus Nord में आप OnePlus का डायलर एप्लीकेशन, उनका मैसेजेस, उनका कॉन्टैक्ट्स एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं। बेसिकली साइड लोड करके यूज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से और सेफ है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। मे बी थोड़े बहुत बग्स हो सकते हैं, लेकिन अभी तक यूज करने के दौरान मैंने कोई भी इशू फेस नहीं किया। जब बीटा वर्जन आया था तब भी ट्राई किया था, तब भी ये वर्क कर रहा था। तो उसमें आप कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर भी मिल जाता है और कोई भी अनाउंसमेंट भी नहीं होता है। तो सिंपली आपको लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में सारे एप्लीकेशन के। अगर आपको सिर्फ कॉल रिकॉर्डिंग फीचर यूज करना है तो उस केस में आप सिर्फ इनका फोन एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, और अगर आपको मैसेजेस और कॉन्टैक्ट्स ऐप भी यूज करना है तो उन्हें भी आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। तो सिंपली आपको डाउनलोड करना है, सिंपली इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल हो जाने के बाद उस एप्लीकेशन को डिफॉल्ट ऐप सेट कर देना है और उसके बाद आप ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का मजा भी ले पाएंगे और मतलब कोई अनाउंसमेंट नहीं होगी, कॉल रिकॉर्डिंग आपकी चल जाएगी बढ़िया से। तो चाहें तो आप इस तरह से कॉल रिकॉर्ड्स कर सकते हैं। प्राइवेसी के हिसाब से ये उतना अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको सही लगता है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर बग्स की बात करते हैं तो फिलहाल मैं इसे एज अ प्राइमरी फोन नहीं यूज कर रहा हूँ, as a secondary phone use कर रहा हूँ और अभी तक यूज करने के दौरान मैंने कोई भी बग्स नोटिस नहीं किए इस वाले स्मार्टफोन में। बट अगर कुछ भी मुझे नोटिस होता है या फिर आपने कुछ नोटिस किया हो तो वो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बता सकते हैं। तो आज वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।